Hello hello dear students, अभी हम करें six class NCERT math exercise 8.2 decimals chapter का नाम है और इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फाइव कर रहे हैं, जिसमें हमें ग्राम टू किलोग्राम में कन्वर्ट करना है। ठीक है, आसान है ये, आपको ध्यान से इसे करना होगा, रिलेशन आपने ज़रूर लिखनी है। ओके, जो रिलेशन है जो हम इसमें इस्तेमाल करेंगे इस्तेमाल करेंगे वो है one gram is equal to one by thousand kilogram. अब ये रिलेशन आई कैसे? आपको पता है किलो मतलब थाउजेंड, तो one kilogram is equal to one thousand gram होता है। तो जब ग्राम से किलोग्राम में कन्वर्ट कर रहे हैं तो थाउजेंड नीचे चला जाएगा, तो वन बाय थाउजेंड किलोग्राम ये वाला रिलेशन आ जाएगा। ओके, तो इसको करने के लिए जैसे टू ग्राम है, इसको कन्वर्ट करना है तो सिंपल आपने क्या करना है, थाउजेंड से इसको डिवाइड कर देना है। थाउजेंड से डिवाइड किया मतलब अब ये तीन डिजिट डेसिमल लेफ्ट साइड में मूव करेगा। टू बाई थाउजेंड डिवाइड करने पर डेसिमल लेफ्ट हैंड साइड में मूव करेगा, मल्टीप्लाई करने पर डेसिमल राइट हैंड साइड में मूव करेगा। जब वन के बाद कुछ नंबर ऑफ जीरोज़ हम इस्तेमाल करते हैं डिवीजन या मल्टीप्लिकेशन के अंदर। तो मैं एक बार अपनी तरफ से समझाने के लिए चार जीरोज इससे पहले लगा रहा हूँ। मूवमेंट होगी, यहाँ से डेसिमल मूव करेगा वन टू थ्री, तीन मूवमेंट होगी तो यहाँ पर डेसिमल आ जाएगा, तो ये लिखा जाएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू। ठीक है, और यही आपका आंसर होगा यहाँ पर zero point zero zero two kilogram. Clear है, ये आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट जिसमें हमें हंड्रेड ग्राम को करना है, हम वही चीज़ यहाँ पर भी इस्तेमाल करेंगे बी के अंदर। हंड्रेड ग्राम को कन्वर्ट करना है तो इसको हम थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। चाहे तो डेसिमल का कॉन्सेप्ट ही ले लीजिए, नहीं तो जीरोज काटे तो जीरोज काट दीजिए। वन टू, दो जीरो से नीचे की दो जीरो कट गई, मतलब हंड्रेड की टेबल पर ऊपर और नीचे हमने डिवीजन कर दी। Hundred one is hundred, hundred ten jar one thousand, तो ये बना वन बाई टेन। अब सिंपल ये एक डिजिट लेफ्ट हैंड साइड में मूव करेगा। आपने रिलेशन जरूर लिखनी है because one gram is equal to one by thousand kilogram. जैसे ही आप रिलेशन का इस्तेमाल करें आपने रिलेशन लिखनी है। वन बाई टेन तो डेसिमल एक डिजिट जंप करेगा, यहाँ से डेसिमल जंप करेगा यहाँ पर, तो इसे लिखा जाएगा जीरो पॉइंट वन। क्लियर है, आंसर आया zero point one kilogram. C part, चार डिजिट का नंबर इस बार आपको मिला है three seven five zero gram. One, यहाँ पर वन डिजिट है, इसमें दो डिजिट, इसमें फोर डिजिट्स, तीन डिजिट का भी आपको मिल सकता है, ज़्यादा डिजिट्स का भी आपको मिल सकता है। कॉन्सेप्ट सेम रहेगा, मेथड सेम रहेगा। तो थ्री सेवन फाइव जीरो को किलोग्राम में कन्वर्ट करने के लिए इसको थाउजेंड से डिवाइड किया जाएगा। रिलेशन लिखनी है one gram is equal to one by thousand kilogram. Okay, तीन जीरो है तो तीन डिजिट डेसिमल पीछे जंप करेगा। थ्री सेवन फाइव जीरो, तीन डिजिट जंप करेगा, डेसिमल यहाँ पर है वन टू थ्री, डेसिमल आ गया यहाँ पर थ्री के बाद, ठीक, दिखाई दिया आपको? ओके, three point seven five zero kilogram आपका आंसर। नेक्स्ट है ये वाला पार्ट जिसमें किलोग्राम भी है और ग्राम भी है, तो इसको तो कन्वर्ट करने की ज़रूरत है ही नहीं, कन्वर्ट करेंगे हम इसको जैसे टू को किया था वैसे ही एट ग्राम को करेंगे। तो eight gram is equal to eight by thousand, ये आपको मिल गया। अगर समझ में नहीं आया हो तो आप दोबारा से वीडियो को देखिए, ये वाला पार्ट है, ठीक है। तो ये कन्वर्जन हो गई, मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता था आपका, जब तब करके मैंने ऐसा किया। अब फाइव के जी eight gram is equal to होगा फाइव प्लस में zero point zero zero eight. तो जब इसको प्लस करेंगे तो फाइव और इसके बाद तीन जीरोज ले लेंगे डेसिमल के बाद, और ये अगला है zero point zero zero eight. अब इसकी जैसे एडिशन करते हैं, डेसिमल का कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल हमने किया, डेसिमल के नीचे डेसिमल होना चाहिए, और जैसे यहाँ पे प्लेसेस रख रखी है, टेंस के नीचे टेंस, हंड्रेड्स के नीचे हंड्रेड्स है, थाउजेंड्स के नीचे थाउजेंड्स है, बोला भी नहीं जा रहा टी एच एस लास्ट का, तो ये ऐसे, ठीक, eight zero zero point five, five point zero zero eight आ गया, और किलोग्राम लिख देंगे, ये आपका आंसर हुआ। इस तरीके से आपको आंसर मिलते रहे हैं, ठीक। डी पार्ट हो गया, लास्ट है ई पार्ट, इसमें भी फिफ्टी ग्राम है। अब दो डिजिट का आ गया, दो डिजिट का यहाँ पर नहीं था, तो इसका कैसे करेंगे। फिफ्टी ग्राम को कन्वर्ट करने के लिए वही चीज़ फिफ्टी बाई में थाउजेंड, डेसिमल तीन डिजिट ही जंप करेगा, फिफ्टी बाई में थाउजेंड, यहाँ पर है decimal one two and this one three, zero point, यहाँ डेसिमल लग गया जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ये लिखने की जरूरत नहीं है, बस इतना हो गया, ठीक है।
ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। और अगर आप इसको चाहते हैं कि भाई इसको तीन डिजिट के अंदर लिखना है तो तीन, तीन डिजिट में भी आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं चाह, इसको ऐसे ही लिख देता हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो zero point zero five zero ये आ गया, ये किलोग्राम में कन्वर्ट हो गया। रिलेशन आपने लिखनी ही लिखनी है। अब फाइव के जी नहीं है, ये ट्वेंटी सिक्स के जी था, twenty six K G fifty gram, twenty six plus में और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव ज़ीरो। वैसे ही जैसे हमने इसमें किया था वैसे ही इसमें करेंगे और आपको मिलेगा ट्वेंटी सिक्स पॉइंट और zero point zero five zero, zero five zero six two, ठीक, twenty six point zero five zero kilogram, ये हुआ आंसर। होप सो आपको अच्छे से सारा समझ में आ गया। कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।